जितिन्दर जी कहते हैं कि हमने पाप किया था हमने लगाए थे हम ये कह रहे हैं कि 9 साल में हमने जो लगाए हैं उनको एक साइड पे रखो वो उनको जवाब बो लोग दे रहे हैं इन्होंने 9 साल के अंदर पी एची पीडेलुडी ज़ग कहां पर कोई एक आद भी लगाया जो लोग 20-30 साल से डेली वेजर है, कल उन्होंने जो हार पहनाए थे 25 सेमेल लोग और साथ मेन को भी, उनका तो बात मानने, उनकी तो बात को मानने कि उन्होंने ठीक किया गरत किया, मुझे छोड़िया, सुन रहा था, मैं सुन रहा था कि आज भी वो अपनी गलती को नहीं म अब मुझे लगता है कि एक दिन वो भी प्रटेस्ट करें, वो मान की काफी बात आपने की, चुनाब वहां सुनाब लड़ने जा रहे हैं, इसलिए कि जादा बातें समयाद कर रहे है, पहले तो मैं अंची जी आप से कहूंगा कि अभी यह जो बैक डॉर इस मकत सरकार चल राइजी की, इसमें बीजेपी पीशे बैठी हुईए, यह अभी रियासर दिकम्मू किश्मीर के अंदर इन्दी की कोई नीयत नहीं है, के संबली की एलेक्शन करतें हैं, आज हम भी परशान हैं, यह ग्र्षान है कि वो आपने पने को कलेरिलिफाइश करना पढ़ रहे ह कि कोई कह रहा है मैं CVI और ED के प्रेशन से आया हूं और कोई कह रहे हैं कि मैं CVI और ED के प्रेशन से नहीं आया हूं Democratic Progressive Ajahn Party के प्रांतिय पर्दान जुगल किशोर शर्मा जी हमारे साथ है पूर्वब मंत्री भी रहे हैं क्या उसी को देखकर उसके बाद आपका यह पढ़र शामने देखने को मिला यह फिर पहले से यह प्लैन था हमारी जो पाटी जब से बनी आघ नो मीने से बनी है, प्राग्रसिब अजाद पार्टी है के इकसाई एक साल से चल देखा है। पूरी स्टेट के इंदर अजाद साम ने कहा कि लोगें के साथ लोग बिचारे ठीक है किसी ने लैंड ग्रैबर है उसको तो आप खाली करो लेकिन जो हमारे पहाडी अलाके हैं अब उसका अफेक्ट आप देखो कि आपका मीडिया कैश करेगा कि वहां जो पचास साल सो साल से से बैठे हुए हैं उनको खाली करवाना थोड़ा गलत था आज भी मैं आपके द्वारा अडमिसेशन से कहूंगा कि वो लोग भुखमरी का शिकार हो जाएंगे कुछ ऐसे एरिया से तो आज की देट में मैं यहां तक समझता हूं कि जो आपने इशू मुझ से पूछा है ज रही लेटि का किया हमने जो अब ही आपको चिप ताया ए जो आज का ता कि आज मैं सुन रहा था मैं सुन रहा था कि आज भी वह अपनी गलती को नहीं मान रहे है किस बात का चिंतन जो जो दरिया का पानी पाकिस्तान में चला गया क्या वो सर्भ सिंग वापस ला सकते हैं कि यह लोगों की खिदिम अब जिसे मैंने शे साल जो काम किये हैं जो मुझसे रह गया होगा पांच मिट का भी तो कोई रहा नहीं है उस टाइम पे लेकिन लोग किनोमेटर हम नहीं बना पाए इस लिए नहीं बना पाए इन्होंने स्टे लगवाया था उस रोड़ पे बड़ी मुश्कत से उस्टे को बिकेड करवाया फिर हमने दूसरी एक और शड़क दी यह चाहते थे कि इस रोड़ को सोजंदार जाए यह नीचे से ओपर जाए हमन सरकार चल रही इसमें बीजयु पीशे बैठी हुई यह एंटि कोई नियत नहीं है कि असमगली एлекशन करने आज हम बहु में परशान है आज उनकी परशानी इतनी है कि वह आपने आपोने को वकले करना प्ड़ रहा है कि कोई कह रहा है मैं स्वीए और इसमे जी यह प्रेस हम भी रहे हैं सरकार के अंदर, हम भी पोस्टों में रहे हैं, लेकिन हमने डवेलमेंट की तरफ फोकस दिया है, आज पूरी रियासत में चले जाओ, तो लोग कहते हैं कि जितरा डवेलमेंट जुगर कि शोर में रियासी में करवाई थी, हमारे हिसे का पैसा भी बहाँ चला जाता था मज़ा तब था कि यह उन उनीस डिस्टिकों का पैसा भी यहां ले आती यह यहां आया था उसकी प्रागर्स निकालती अंतिम सवाल यह है कि एक मजबूत लोकरंतर में एक अच्छे विपक्ष का होना जरूरी है चुनाब नहीं हो रहे क्या आपको नहीं लगता कि विपक्ष भी उस तरह से दवाब सरकारों पर नहीं बना पार है जिस कारण वो भी फैसले को टालते जा रहे हैं अब जो इस बगत की सरकार है मुझूदा किसकी सुन रहे हैं आज आपने देखा पी एची वाले कितना विचारे कह रहे थे पोटेस्ट कर रहे थे नो साल से स जवाब वो लोग दे रहे हैं इन्होंने नो साल के अंदर पी एची पीड़ोडी या कहां पर कोई एक आद्बी भी लगाया जो लोग यहां रेटायर हो चुके हैं हाल डपार्टमेंट में क्या इन्होंने उनको लगाया कोई पोस्टें साब खाली रखे हुई हैं यहां हम यहां तक समीता हूं कि जो इनकी नियत है वो नियत क्लियर नहीं है अलेक्शन इनके माइड पे नहीं है अब इन्होंने यही चाहते हैं मेर को नहीं है ब्स साल 30 साल देली वेजर है की इस Cape Town के हमाफे सार हुई सम्टे और इस हार रह रहा हैं संबिदान के मताबक हमेंच हमें हर पांच साल के अंदर चाहिए वो बीडीसी की एलेक्शन हो, डीडीसी की हो, पंचायद की हो, कार्प्रेटर की हो, MLA की हो, MP की हो, यह हमें एक राइट मिला है, अंग्रेजों से भी उपर राज है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि यहां जल्दी से स्टेड बननी चाहिए ह रियासी कटर रोड, उस पर भी आप खुल कर तो नहीं दिखे, आपके द्वारा हर पार्टी और मैं आपके द्वारा फिर कहूंगा बकीलो तक सबसे लास्ट में बकील आते हैं, अब बचे हम तो हैं ही है, अब बचिए डिस्टिक एड़र में रियासी से नाग जी, अब परदर्शन के गया है, और बचिए रियासी से मुलाकात की गई है, उनके समक्षी ये तमाम मुद्दे रखे ये है, और इसके इलावा अन्य जो मुद्दे है, जबलन्त मुद्दे है, वो भी उठाएगे है